अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं तो एक महिला के लिए प्रेग्नेंट होना तभी आसान होता है जब महिला और पुरुष यानी हस्बैंड और वाइफ की सारी चीजें एकदम से बेहतर क्वालिटी की होती हैं। यानी कि अगर आपके पीरियड साइकिल, आपके ओवुलेशन पीरियड, आपके एग्स की क्वालिटी, आपके पार्टनर के स्पर्म काउंट्स, ये सब बेहतर क्वालिटी की है तो आपको प्रेग्नेंट होने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में, जहां पर आज का वीडियो एक बार फिर से आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है। क्योंकि फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेग्नेंट होने के लिए महिलाओं में एग क्वालिटी बेहतर बनाने के लिए और पुरुषों की स्पर्म काउंट कितनी होनी चाहिए जिससे कि आपको प्रेग्नेंट होने में दिक्कत ना आए। साथ ही आपके पीरियड साइकिल कितने दिन की होती है और महीने के वो कौन से दिन होते हैं जिनमें आप अगर रिलेशन बनाती हैं तो आप 100% प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती हैं। ओवुलेशन पीरियड क्या होता है, कितने दिन का होता है और महीने में कब होता है, इन सारी बातों को आज के वीडियो में हम डिटेल में जानने वाले हैं। इसीलिए अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं तो आज का वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल हो सकता है। वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि आपकी जो पीरियड साइकिल है वो कितने दिन की होती है और कैसे इसे निकालते हैं, क्योंकि काफी सारी महिलाएं हैं जो मुझे बार-बार कमेंट कर रही हैं कि मैम हमारे इतने तारीख को पीरियड आया था और नेक्स्ट पीरियड इतने को आया, तो हमारी पीरियड साइकिल कितने की है। यानी काफी सारी महिलाओं को अपनी पीरियड साइकिल निकालना नहीं आता है। तो देखिए, आपकी जो पीरियड साइकिल आपको निकालनी है तो इसके लिए क्या करना है कि इस महीने आपके पीरियड जिस तारीख को आए हैं उस तारीख को आपको कैलेंडर में नोट कर लेना है। नेक्स्ट महीने जिस तारीख को आपके पीरियड्स आते हैं उसको भी आपको नोट करना है और ऐसा आपको 2 से 3 महीने तक करना है। फिर आपको इन दोनों ही डेट के बीच के दिनों को काउंट करना है और पता करना है कि कितने दिन का गैप है। जितने दिन का गैप होता है, बीच में जितने दिन होते हैं वही आपकी पीरियड साइकिल होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप पीरियड साइकिल निकालना नहीं जानते हैं तो इस तरह से आप अपनी पीरियड साइकिल को निकाल सकते हैं। दूसरी बात, अब हम जानते हैं कि महीने में आपके वो कौन से दिन होती हैं जब आप ओवुलेट कर रही होती हैं। तो देखिए, अगर आपकी पीरियड साइकिल 28 दिन की है तो ऐसी कंडीशन में क्या है कि आपके जो पीरियड्स होते हैं उससे उससे लगभग 2 सप्ताह बाद यानी कि 14वें दिन से लेकर 17वें 18वें दिन तक आप ओवुलेट कर रही होती हैं। यानी, यानी कि यही वो 4 से 5 दिन होते हैं जिन दिनों में आप ओवुलेट कर रही होती हैं। इन दिनों में अगर आप लगातार इंटीमेट होती रहती हैं यानी कि फिजिकल रिलेशन बनाती हैं तो आप 100% प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं।
इसके साथ ही अगर आप जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं तो इसके लिए आप कोशिश कीजिए कि जब आपके पीरियड्स खत्म हो जाते हैं तो उसके एक सप्ताह बाद आपको रिलेशन बनाना शुरू कर देना है। इससे क्या होता है, पुरुष का जो स्पर्म होता है ना, वो महिला के शरीर में लगभग पाँच से सात दिन के लिए जीवित रहता है। तो अगर आप एक अगर आप चौदहवें दिन में जाकर ओवुलेट करने वाली हैं और आपने उससे चार पाँच दिन पहले रिलेशन बनाया है, तो इससे क्या है, पुरुष का स्पर्म आपके शरीर में पहले से ही मौजूद है और आपकी ओवरी से जैसे ही एग रिलीज होगा तो वो ऑटोमेटिक ही क्या है कि पुरुष के स्पर्म से फर्टिलाइज हो जाएगा और आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लोगे। तो जल्दी प्रेग्नेंट होने का एक ये भी तरीका है, अगर आप चाहें तो इसको भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी जो पीरियड साइकिल है वो 30 दिन की है, 32 दिन की है, तो इसका मतलब है कि आप अपने पीरियड्स के सत्रहवें दिन जाकर ओवुलेट करेंगी। यानी कि इस तरीके से आपको अपने ओवुलेशन वाले दिन को ट्रैक कर लेना है और पता कर लेना है। आप समझ सकती हैं कि आपकी पीरियड साइकिल 28 दिन की है तो चौदहवें दिन में आप ओवुलेट करेंगी। अगर आपकी पीरियड साइकिल 31 या 32 दिन की है तो आप सत्रहवें दिन जाकर ओवुलेट करेंगी और यही वो पाँच से छह दिन है जिनमें आपके 100% प्रेग्नेंट होने के चांसेस होते हैं। अब जानते हैं कि प्रेग्नेंट होने के लिए पुरुषों में स्पर्म काउंट कितने होने चाहिए, क्योंकि कई सारी महिलाओं के प्रेग्नेंट ना होने के पीछे उनकी एग क्वालिटी का अच्छा ना होना और उनके पुरुष पार्टनर के स्पर्म काउंट का कम क्वालिटी का होना, यानी कि अच्छी क्वालिटी का नहीं होना, स्पर्म काउंट कम होना कारण बन जाता है। तो इसके लिए क्या है कि ये कोई बीमारी नहीं है, आपकी लाइफ स्टाइल की वजह से आपके स्पर्म काउंट या फिर एग की क्वालिटी बेकार हो जाती है। अगर आप बाहर का खाना ज्यादा खाते हैं, नींद पूरी नहीं लेते हैं, स्ट्रेस ज्यादा लेते हैं, तो इन सारी चीजों से क्या है कि आपके स्पर्म काउंट और एग क्वालिटी बेकार हो जाती है।
क्योंकि
फ्रेंड्स, प्रेग्नेंट होने के लिए जिस तरह से महिला के शरीर में एग्स की क्वालिटी बेहतर होनी चाहिए, उसी तरह से पुरुषों में स्पर्म काउंट भी बेहतर तरीके की होनी चाहिए।
और अगर
अगर आपके पुरुष पार्टनर में स्पर्म काउंट कम है तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस भी बहुत कम ही होते हैं। कई बार क्या होता है कि आप लगातार इंटीमेट होते रहते हैं, आप कहते हैं कि हमें किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है, मेडिकल इश्यू नहीं है, लेकिन फिर भी आप प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं, तो फ्रेंड्स इसके पीछे स्पर्म काउंट का बेहतर ना होना भी हो सकता है। अब जानते हैं कि पुरुषों में स्पर्म काउंट कितने होने चाहिए। तो देखिए, एक पुरुष जब इजैक्यूलेट करता है तो इसके दौरान क्या है कि 100 मिलियन स्पर्म रिलीज होते हैं, लेकिन प्रेग्नेंट होने के लिए महिला के एग को फर्टिलाइज करने के लिए पुरुष का सिर्फ एक स्पर्म ही काफी होता है।
हैं।
यानी कि जब फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है तो इस प्रोसेस में क्या होता है कि लाखों शुक्राणु जो है कि रास्ते में ही मर जाती है, यानी फर्टिलाइज होने से पहले ही लाखों शुक्राणु खत्म हो जाते हैं। और एग से फर्टिलाइज होने के लिए एक से दो स्पर्म ही अंदर तक पहुंच पाते हैं, जो कि फर्टिलाइज हो जाते हैं और आप कंसीव कर लेते हैं। अब अब सवाल ये आता है कि प्रेग्नेंट होने के लिए ज्यादा स्पर्म की आवश्यकता क्यों होती है?
एक है।
हेल्दी पुरुष के सीमन में लगभग 15 से 200 मिलियन प्रति मिलीलीटर स्पर्म होते हैं।
और
अगर किसी पुरुष में 15 से उनतालीस मिलियन तक ही स्पर्म काउंट है तो इसका मतलब है कि स्पर्म काउंट की जो मात्रा है वो बहुत कम है और ऐसी कंडीशन में आप प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर सकते हो।
इसीलिए
फ्रेंड्स, पुरुषों को अपनी स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए अपनी लाइफस्टाइल में थोड़ा सा बदलाव करना है। इसके लिए आपको क्या करना है कि रोजाना आपको एक्सरसाइज करना है, जिससे कि आपकी मसल्स टोन बनी रहे और आपकी बॉडी एकदम से फिट बनी रहे।
अगर
आप जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या है कि आपको रोजाना विटामिन डी और विटामिन सी से भरपूर फलों का सेवन करना है। आपको शराब, धूम्रपान, इन सारी चीजों से दूर रहना है। स्ट्रेस किसी भी बात को लेकर नहीं लेना है, क्योंकि कई बार क्या है कि बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेने से आपकी बॉडी में हार्मोन्स प्रॉब्लम हो जाती है, जिससे क्या है कि आपकी स्पर्म काउंट्स भी कम हो जाती है। रोजाना अपनी डाइट में अश्वगंधा को शामिल कर लेना है। आपको फल और सब्जियों का ज्यादा सेवन करना है, वजन को कंट्रोल रखना है, साथ ही आपको जंक फूड, फास्ट फूड से अवॉइड करना है, यानी इन सारी चीजों को अवॉइड करना है। अगर आप इन चीजों को रोजाना अप्लाई करते हैं लगभग एक से दो महीने के अंदर, तो आपकी स्पर्म काउंट्स क्या है हंड्रेड परसेंट बेहतर हो जाएगी और आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी।
और
फ्रेंड्स, अगर आपको इन सारे कामों को करने के बावजूद भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही है तो आपको तुरंत ही एक अच्छे डॉक्टर से ट्रीटमेंट करवाना चाहिए और अपने सारे टेस्ट करवाने चाहिए, जिससे कि आपको पता चल जाए कि आपके एग्स की क्वालिटी बेहतर हुई है या नहीं, आपकी महिला पार्टनर की जो एग क्वालिटी है वो बेहतर है कि नहीं। अगर नहीं हो रही है तो आपको अपनी लाइफ स्टाइल में कुछ चीज़ों को, कुछ फल, कुछ सब्जियां, कुछ चीज़ों को शामिल करने लाएं, क्योंकि फ्रेंड्स कई सारी ऐसी चीज़ें हैं आपकी रसोई में मौजूद जिनका सेवन अगर आप लगातार करती रहती हैं तो इनसे आप हंड्रेड परसेंट एक से दो महीने के अंदर प्रेगनेंसी कंसीव कर सकती हो। अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव करने को लेकर किसी भी तरह की टिप्स लेना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही इससे रिलेटेड वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।